चलिए फ्रेंड्स देखते हैं हिंदी का जो Answer key है क्या होने वाला है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं हम लोग, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही सर्व, सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। इच्छा से प्रेरित होकर लोग उन्नति के मार्ग पर चलते हैं। अपनी यात्रा के आरंभ में वो अपनी प्रगति में बाधा डालने वाली सैकड़ों व्यक्तिगत और सामाजिक खामियों का पता लगाते हैं। उन आदिवासियों ने सुख प्राप्त करने की अपनी सहज इच्छा से प्रेरित होकर भी इन खामियों के खिलाफ संघर्ष किया। हालांकि प्रगति प्रगति प्राप्त करने के लिए कोई व्यवस्थित तरीका उपलब्ध न होने के कारण वे बहुत कमजोर थे। मानव अस्तित्व त्रिपक्षीय है, भौतिक, मानसिक और आध्यात्मिक। अपनी यात्रा के प्रारंभिक चरण में सुदूर अतीत के अंधेरे युग में मानव ने अकेले भौतिक और मानसिक क्षेत्रों में प्रगति की। मानव संरचना में रूपांतरण परिवर्तन अब भी हो रहे हैं और भविष्य में भी होंगे। मनुष्य भविष्य में ऐसे उल्लेखनीय परिवर्तनों से गुजरेगा जो आज के लोगों के लिए लगभग अपरिचित होंगे। हम यह नहीं कह सकते कि उन आरंभिक मनुष्यों ने वास्तव में कोई महत्वपूर्ण आध्यात्मिक प्रगति की थी। हालांकि उन्होंने जो भी उन्नति की वह किसी भी तरह से महत्वहीन नहीं थी। अब आते हैं हम लोग विकल्प फ्रेंड्स, देख लेते हैं विकल्प। यहाँ पर विकल्प है पहला वाला, गद्यांश के आधार पर कहा जा सकता है कि परिवर्तन तीव्र गति से होते हैं, परिवर्तन महत्वपूर्ण नहीं होते हैं, परिवर्तन मानव जीवन का सत्य है, परिवर्तन अपरिपक्वता को दर्शाते हैं। तो विकल्प नंबर तीसरा आपका सही हो जाएगा, परिवर्तन मानव जीवन का सत्य है। प्रश्न नंबर दूसरा है, विशेषण विशेष्य का उदाहरण नहीं है। तो आध्यात्मिक दुनिया ये तो है, रूपांतरण परिवर्तन इसका भी है, अंधेरे युग ये भी है, और आपका विकल्प हो जाएगा नहीं के लिए है तो मानव अस्तित्व। अध्यात्म शब्द में इक प्रत्यय लगाने पर शब्द बनेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आध्यात्मिक यहाँ पर लिखा हुआ है फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ से आपको चेक कर लेना है, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपका आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर चार सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 94, देख लेते हैं। उन्नति प्राप्त करने के लिए आवश्यक है कि मनुष्य ससंघर्ष संघर्षरत रहे और विद्रोह करे, गलत बात है, ठीक है। अपनी खूबियों को जान लें, अपनी कमियों को जान लें, सही बात है, अपने कमियों को जान लें। विकल्प नंबर चार आपका सही हो जाएगा। प्रगति प्राप्त करने का व्यवस्थित तरीका किसके पास नहीं था? आदि मानव के पास नहीं था। प्रश्न नंबर 96 है, मानव के कौन से तीन पक्ष है? तो भौतिक, मानसिक और आध्यात्मिक है। अगला प्रश्न है, प्रयोग संभव है, तो एक जो आपका प्रत्यय हो जाएगा और अ उपसर्ग हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आदिमानव ने क्षेत्र में प्रगति की परंतु क्षेत्र में प्रगति नहीं की, तो आध्यात्मिक में उसने प्रगति किया था और भौतिक में उन्होंने प्रगति नहीं किया, तो विकल्प नंबर बी आपका सही हो जाएगा।
इस कविता को पढ़ना है और नीचे पूछे गए प्रश्नों का उत्तर देना है। कट गया है शीश पर, ये शीश है झुका नहीं, राही उसी का नाम है जो राह में रुका नहीं। एक दिन प्रकाश होता है कितना भी अंधकार हो, सत्य की विजय सदा असत्य की हार हो। सच्चाई साथ में रहे कैसा भी अपना अंत हो, सत्य की विजय सदा असत्य की हार हो। तो आइए अच्छे विकल्प को हम लोग सिलेक्ट करते हैं। 100 नंबर पर क्वेश्चन है क्या, समूह से भिन्न शब्द युग्म है, तो भिन्न शब्द युग्म कौन सा है? हार और बिहार है, इसमें नहीं है। अंधकार का प्रतीक नहीं है, तो अंधकार का प्रतीक समाधान नहीं है। कविता में पर सर्वाधिक बल दिया गया है, किस पर? सत्य पर सर्वाधिक बल दिया गया है। कविता के अनुसार राही की विशेषता है, तो कविता के अनुसार ये दोनों प्रश्न का आंसर हो सकता है फ्रेंड्स। हर तरह के मार्ग पर चलते रहना और हर परिस्थिति में कार्यरत रहना, जो भी सुटेबल हो आप उसको समझ लीजिएगा। इस कविता का मुख्य स्वर है देशभक्ति, तमस, ओ और श्रृंगार। तो इसका, इस कविता का जो मुख्य उद्देश्य क्या है? देशभक्ति है, ठीक है। स्वर क्या है? देशभक्ति है। कविता के अनुसार किसी भी स्थिति में स्वाभिमान बना रखना चाहिए, विकल्प नंबर आपका सही हो जाएगा। 106 नंबर है फ्रेंड्स, मीडिया स्तर पर अध्यापन करने वाली अध्यापक एक पाठ्य सामग्री छोटी कहानी पठन के लिए देती है और कहानी कह, और कहती है कि सत्ता एक न्याय के दृष्टिकोण से इस पाठ्य सामग्री के अर्थ व विचारों पर चर्चा करो। अध्यापक अपने शिक्षार्थियों में किसका विकास करने की चेष्टा कर रहा है? तो आपका आंसर हो जाएगा समालोचनात्मक भाषा का विकास करने की चेष्टा कर रहा है। अगला प्रश्न है, अंतर्भाषिक पहचान क्या है? तो आपका विकल्प नंबर दूसरा से हो जाएगा, शिक्षार्थी के निर्णय कुछ तो सहज सहजात भाषा में और कुछ लक्ष्य भाषा में समान होते हैं। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, एक भाषा अध्यापक अंग्रेजी में कहानी सुनाती है और शिक्षार्थियों से कहती है कि उस उन्हें जो भी भाषा आती है वह उस भाषा में यह कहानी समूह में सुनाई सुनाए, फिर कक्षा की सामान्य भाषा में यही कहानी सुनाए। इस शिक्षण शास्त्रीय युक्ति को किस रूप में जाना जाता है? तो ये बहुआयामी शिक्षण के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न है, एक कक्षा सात की अध्यापिका जोड़ियों में कार्य करवाने वाली गतिविधि करवा रही है, जिसमें सभी जोड़ियां पेयर्स को दस वाक्यों की कहानी पर काम करने के लिए देती है। पहली जोड़ीदार पहला वाक्य पढ़ती है और दूसरी जोड़ीदार उस वाक्य को लिखती है। अब दूसरी जोड़ीदार दूसरे वाक्य को पढ़ती है और पहली जोड़ीदार उस दूसरे वाक्य को लिखती है। इस तरह से दोनों जोड़ीदार कहानी पूरी करते हैं, बाद में मूल कहानी से अपने लिखे हुए की तुलना करते हैं। इस गतिविधि को क्या कहेंगे? तो इस गतिविधि को पारस्परिक श्रुत लेख कहा जाएगा। प्रश्न नंबर 110 है फ्रेंड्स, एक विद्यार्थी किसी विशिष्ट जानकारी प्राप्त करने के लिए समाचार पत्र से समाचार पढ़ती है, इस पठन को क्या कहेंगे? तो इस पठन को बारीकी से पठन के बारे में जाना जाएगा। प्रश्न नंबर ग्यारह है, एक सौ ग्यारह फ्रेंड्स, व्याकरण के शिक्षण अधिगम में प्रक्रियात्मक ज्ञान क्या है? तो इसका विकल्प नंबर बी सही हो जाएगा, यह जानना कि व्याकर व्याकरणिक प्रश्न तत्वों को कैसे किया जाए। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 112, कक्षा छह की शिक्षार्थी श्रेया अपने पिता के स्थानांतरण के कारण पंजाब के जालंधर से तमिलनाडु के मदुरई जाती है। वह मातृभाषा के कारण पंजाबी जानती है और विद्यालय में द्वितीय भाषा के रूप में अंग्रेजी भी जानती है। उसने अपने पड़ोसियों की मदद से तमिल बोलना और पढ़ना सीख लिया। उसके द्वारा जानी गई भाषाओं के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो दो भाषाएं अर्जन हो जाएंगी और एक अधिगम। तो अंग्रेजी उसने सीख लिया था, तो इसका विकल्प नंबर कौन सा हो जाएगा फ्रेंड्स? ये हो जाएगा आपका पंजाबी और तमिल भाषा अर्जन है और अंग्रेजी भाषा अधिगम के अंतर्गत आएगी। अगला प्रश्न है, समुदाय में बोली जा रही मलयालम इसी स्थान में दूसरे दूसरों के द्वारा बोली जा रही मलयालम से थोड़ी सी भिन्न है। विशेष समुदाय द्वारा जो बोली जा रही मलयालम को किस रूप में जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर तीन, मलयालम की क्षेत्रीय बोली है। अगला प्रश्न है, त्रिभाषा सूत्र के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो इसके लिए तीसरा जो आपका विकल्प सत्य है, मातृभाषा, घर की भाषा, क्षेत्रीय भाषा, प्रथम भाषा के रूप में। 115 नंबर का क्वेश्चन है, नीचे दिए गए अधिगम कार्य शिक्षार्थियों को भिन्न भिन्न समूहों में करने के लिए दिया गया, पता लगाएं कि शब्द संपदा के अधिगम की इस गतिविधि को किस रूप में जाना जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा थीम आधारित शब्दावली के रूप में जाना जाएगा। प्रश्न नंबर 116 है, शिक्षण की वह विधि जिसमें अध्यापक और चार और चार विद्यार्थी विभिन्न भूमिकाओं के साथ एक सहयोगात्मक अधिगम समूह का गठन करते हैं। पाठ्यपुस्तक की विषय वस्तु पर संवाद किया जाता है जिससे समीपस्थ विकास का क्षेत्र सृजित होता है और परिणामतः पठन बोध में सुधार होता है। इस विधि को कहेंगे पारस्परिक शिक्षण विधि। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स 117 नंबर, वह भाषा क्या है जिसका प्रयोग हम दिन प्रतिदिन के लिए आमने सामने की अंतःक्रिया के लिए करते हैं? तो ये हो जाएगा बुनियादी भाषा, बुनियादी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण कौशल। प्रश्न नंबर आते हैं हम लोग 118 पर, उपचारात्मक शिक्षण किसे कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आंसर विकल्प नंबर चार, उन उन शिक्षार्थियों और अध्यापकों के लिए जिन्हें अपने शिक्षण अधिगम युक्तियों को समझाने और बदलने सुधार लाने की जरूरत है। प्रश्न नंबर 119 है, निम्नलिखित में से कौन सा संकेत भाषा के बारे में सही नहीं है? तो इसका विकल्प नंबर चार हो जाएगा कि संकेत भाषा की व्या, व्याकरण नहीं होती है। अगला प्रश्न 120 है, निम्नलिखित में से कौन सा विस्तृत पठन का उद्देश्य नहीं है? आनंद के लिए पठन, सराहना बोध के लिए पठन। तो विकल्प नंबर बी आपका सही हो जाएगा। तो ये रहा फ्रेंड्स हिंदी का जो Answer key, कितना सही हुआ आप कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।